सो हे गाइस, नया दिन और नया सवाल। हमारे पास आज क्वेश्चन नंबर 54, क्योंकि हमारा डे 54 है आज, lowest common ancestor of a binary tree. तो कल हमने बाइनरी सर्च ट्री देखा था, तो मैं तुम्हें रिक्वेस्ट करूँगा फर्स्ट ऑफ ऑल बीएसटी देख लेना एक बार कि LCA होता क्या है, ठीक है, उसमें तुम्हें अच्छे से समझ में आएगा। ईजी क्वेश्चन था वो, नहीं देखा है तो देख लेना। आगे बढ़ते हैं। तो असल में इस क्वेश्चन में कहना चाह रहे हैं कि इस बार हमारे पास binary tree है, कोई बाइनरी सर्च ट्री नहीं होगा। मैंने तुम्हें बताया था कि अगर बीएसटी होता है तो बहुत ईजी हो जाता है क्वेश्चन, क्योंकि हमें पता होता है कि आ, ये जैसे एग्जांपल वन देखो, इसमें लेफ़्ट और राइट साइड में ऐसा नहीं है कि लेफ़्ट में हमेशा स्मॉलर देन रूट रहेंगे, राइट में हमेशा बिगर देन, मतलब जो बीएसटी में होता है वो सब नहीं होगा। देखो ज़ीरो यहाँ आ रहा है, सिक्स यहाँ आ रहा है, कुछ भी हो रहा है, है ना। तो उसमें इस केस में हमें LCA ढूंढना है, तब कैसे करेंगे, तो एक बार कॉपी पे समझ लेते हैं, फिर आते हैं कोड पे। इसमें भी LCA निकालना है, Lowest Common Ancestor, मगर दिक्कत यहाँ पे या अलग बात ये है, डे फिफ्टी थर्ड से अलग बात ये है कि ये बाइनरी सर्च ट्री नहीं है। यानी यहाँ पे ऐसा नहीं है कि तुम्हें लेफ़्ट साइड में छोटे दिखेंगे, राइट साइड में बड़े दिखेंगे, ऐसा नहीं है। देखो फाइव सिक्स ज़ीरो कुछ भी दिख रहा है। अब कैसे फाइंड करें अपना Lowest Common Ancestor, ठीक है। जिसको नहीं पता है Lowest Common Ancestor, मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि इजी प्रॉब्लम, प्रॉब्लम नंबर 53 जो मैंने कल बताई थी वो ज़रूर देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे एक बात बताओ मेरे को, वैसे तो मैं तुम्हें समझ में आ ही जाएगा, तुम्हें ऐसी बात नहीं है। फाइव ये रहा, वन ये रहा, ठीक है, पी ये रहा, क्यू ये रहा, तो इन दोनों का कॉमन एंसेस्टर कौन सा है, लोएस्ट थ्री, तो रिटर्न क्या कर देगा, थ्री, यहाँ रिटर्न करेगा वैल्यू को, ठीक है, तो थ्री रिटर्न हो गया। सेकेंड पार्ट कि अगर फाइव फाइव है और दूसरा फोर है, ये वाला, आप एक बात बताओ, इन दोनों का ऐसे बोलते हैं ना कि इन दोनों के आ, मतलब इनसे बड़ा कौन है, मतलब क्या कहते हैं इसको, इनका पूर्वज कौन, एंसेस्टर मतलब कि इनका पूर्वज कौन है। तो ये तो बेचारा छोटा है, मतलब ये बच्चा है तो ये पापा है तो ये दादा है तो ये परदादा है, तो इन दोनों में से हम सेल्फ का भी ले सकते हैं, तो यही बड़े निकले, तो आंसर पाँच आ गया, है ना। सेल्फ लेने का अलाउड होता है, मैंने कल भी बताया था। और अगर पी टू है और क्यू सेवन है तो इन दोनों में से कौन होगा बड़ा, टू होगा। तो एक चीज़ हमें कुछ पैटर्न सा नज़र आ रहा है, है ना, कि एक बात हमें समझ में आ रही है कि हम क्या करेंगे कि अगर हमारे पास तीन पाँच एक छः दो सात चार जीरो और आठ दे रखा है, ये दे रखा है हमें, ठीक है। तो अगर हमें चेक मारना है, चेक कैसे चेक करेंगे कि लेट से पी फाइव है, हम लेफ्ट साइड में गए, चेक करा क्या ये फाइव है, हाँ है, ठीक है, मतलब ऐसा चेक कर रहे हैं कि पी या क्यू में से कुछ भी मिला तो हाँ मिल गया, फाइव मिल गया। तो यहाँ से जो रिटर्न होगी वैल्यू वो फाइव होगी। अब यहाँ वन ढूंढना है तो यहाँ से वन मिला, तो अगर यहाँ से रिटर्न होने वाली कोई वैल्यू है, वैल्यू मौजूद है, देखो अगर मेरे को यहाँ से फाइव मिल चुका है तो इसका मतलब मेरा दूसरा नंबर ये कंफर्म है कि पी और क्यू आपको मिल जाएंगे।
ट्री में मिल जाएंगे, ठीक है, binary tree में पी और क्यू मिल जाएंगे। तो एक अगर मैं फाइव यहाँ से मिल चुका है तो वन जो है वो या तो यहाँ मिलेगा या यहाँ मिलेगा, इन दोनों में से कोई एक जगह पे मिलेगा, है ना। अब देखना थोड़ा इंट्यूशन देखना जो मैं दिमाग बता रहा हूँ क्या काम करना है। पाँच हमें यहाँ मिल गया, एक या तो यहाँ मिलेगा या यहाँ मिलेगा। अगर यहाँ मिलता है एक तो आंसर क्या हो जाएगा, पाँच ही हो जाएगा आंसर। समझ में आ रही है बात। अगर यहाँ मिलता है तो इन दोनों का कॉमन Ancestor क्या हो जाएगा, लोएस्ट वाला तीन हो जाएगा। बस इतनी सी बात थी, ठीक है। मैंने ख़राब सही कर दिया पूरा, एक बार और बनाता हूँ और अगला वाला देखते हैं, उसे ज़्यादा नहीं है, बाकी तो तुम तुम्हारे में दिमाग है ही इतना। पाँच मिल गया तो यहाँ से रिटर्न हुआ पाँच, ठीक है। नन वैल्यू रिटर्न होती है तो दिक्कत हो जाती है। अब जैसे चार है, चार है, ठीक है। अब क्यों ढूंढा हमने, तो यहाँ चेक मारा, चलो एक है, नहीं मिला मेरे को चार, नीचे आ जाओ लेफ्ट साइड पे, नहीं मिला मेरे को चार, यहाँ नन वैल्यू आ रही है, बैक गए, आठ पे आए, नहीं मिला मेरे को चार, बैक गए, तो यहाँ से अल्टीमेटली नन रिटर्न हो गया, है ना। तो एक साइड से अगर हमें वैल्यू रिटर्न हुई और दूसरी साइड से नन हुई ना, तो इसका मतलब यही वैल्यू आंसर। तो देखो पाँच आंसर हो गया ना। सब ट्री में चेक करते तो सब ट्री में भी ऐसे ही चक्कर पड़ता। तो ये चीज़ समझ में आ रही है तुम्हें कि किस तरह से काम चलेगा। तो रिकर्सिवली काम करना है, बस अंतर क्या है कि बाइनरी सर्च ट्री में हमारा लॉग एन का टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आता है, तो इसमें सिर्फ एन का आएगा, ओ ऑफ एन का। और अभी हम इसमें रिकर्सिवली कैसे काम करेंगे वो चलो देखते हैं। सो, सहूलियत के लिए कोड पहले ही लिख लिया है। क्या करा है इसमें कि अगर हमारे पास रूट नहीं है, इफ़ नॉट रूट, तो रिटर्न कर दो नन। जैसे कि आगे जाके हमारे इसमें भी हो रहा था, एग्जांपल वन के साइड में देखो वन ज़ीरो पे गए थे तो नन नन आ रहा है ना, तो आगे जाके ऐसी कंडीशन भी आएगी, या फिर हमें हमारे पास रूट है ही नहीं तब भी नन रिटर्न होगा। तो ये चीज़ अगर है तो नन रिटर्न कर दो। अगर रूट पी या क्यू में से कुछ भी निकलता है, ये तो मैंने पिछले वाले क्वेश्चन में भी समझाया था, पी या क्यू में से कुछ भी निकल गया रूट तो Ancestor हमारा वही हो जाएगा, जाहिर सी बात है ना। ये तो ऑब्वियस सी बात है कि रूट की तरह अगर जैसे तीन ही निकल गया हमारा आंसर तो वही आंसर हो जाएगा, या अगर सब ट्री में देखें पी पी या क्यू में से कुछ भी निकल गया तो पाँच ही आंसर हो जाएगा, है ना। तो अब क्या करेंगे, रिकर्सिवली कॉल कर रहे हैं LCA को। मैंने यहाँ पे लेफ्ट और राइट के लिए रूट लेफ्ट लिया और पी क्यू को फाइंड करा लेफ्ट में, ठीक है, लेफ्ट वाले सब ट्री में। राइट में फाइंड करने के लिए LCA राइट वाला चला है, रिकर्सिव कॉल करी। तो एक चीज़ समझ में आती है, अगर लेफ्ट और राइट से कुछ ना कुछ वैल्यू आ रही है, ठीक है, मतलब दोनों से ही वैल्यू आ रही है। फॉर एग्जांपल यहाँ से पाँच आया पी और क्यू आया एक, तो दोनों नन रिटर्न नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब कुछ ना कुछ रिटर्न कर रहे हैं। तो अगर एल एंड आर यानी कोई वैल्यू है इनकी तो रिटर्न कर दो रूट, इसका मतलब हमारा कॉमन Ancestor जो है थ्री हो गया।
ठीक है। सेम एग्जांपल फॉर छः और दो, तो इनका कॉमन एंसेस्टर पाँच हो जाएगा, है ना। अगर कुछ नहीं है, मान लो कि मेरे को यहाँ से पाँच मिल गया, जैसे मैंने सेकंड एग्जांपल समझाया था, और यहाँ से नन रिटर्न हुआ, इसका मतलब इनमें से कोई भी जिसकी भी वैल्यू रिटर्न हो रही है वही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ से पाँच आंसर आ गया था ना, जैसे पाँच और चार में, क्योंकि यहाँ तो मेरे को चार मिला नहीं था तो पाँच ही आंसर आ गया था, तो ये चक्कर पड़ता है, ठीक है। तो ये था छोटा सा कोड, और time complexity O of N हो जाएगी क्योंकि ये binary tree है, सर्च ट्री नहीं है। सर्च ट्री में लॉग एन थी ना। और स्पेस के लिए अगर वैसे तो कांस्टेंट स्पेस है, अगर तुम रिकर्सिव फ्रेम को मानोगे तो फिर ओ ऑफ एन वो भी हो जाएगा। इसका कोड तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं, और सबमिट मैं कर चुका हूँ, तो काफ़ी अच्छा सबमिशन हो रखा है, है ना। तो कोड एक्सेप्टेड है और इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब मारना। मेरा नाम है केशव, आप देख रहे हैं techED। मिलते हैं अगली वीडियो में।